हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? मेरा नाम है निकिता और एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। सो, आज के इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाली हूँ एक दो बहुत ही ज़्यादा एक बहुत ही ज़्यादा कंट्रोवर्शियल टॉपिक के बारे में एंड दो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट करियर चॉइसेस के बारे में जिसके बीच में हमारे जो स्टूडेंट्स हैं वो आकर के फंस जाते हैं। जी हाँ, जो करियर चॉइसेस हैं वो ये हैं कि हम जब ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में होते हैं तो हमारे पास बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है हमारे सर पे ये चुनने का कि भाई हमें आगे जा कर के अपने करियर के साथ करना क्या है, क्या मैं IIT जो है ज्वाइन करना चाहता हूँ या फिर मैं NDA ज्वाइन करना चाहता हूँ। सो, ये दो जो करियर चॉइसेस हैं यहाँ पर आकर के एक स्टूडेंट जो है वो बहुत बारी फंसता है और वो जा कर के बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है, ठीक है, जिसमें समझ में नहीं आता कि करा जाए तो क्या किया जाए। सो, उसी कंफ्यूजन को आज की इस वीडियो में मैं एड्रेस करने वाली हूँ और इसी कंफ्यूजन को हम दूर करने वाले हैं कि IIT बेहतर है या NDA बेहतर है। देखिए, मैं ये शुरुआत में ही बोलूँगी कि ऐसा कुछ भी नहीं है कि कौन सी चीज़ बेहतर है, जो आपको पसंद है वो सबसे बेस्ट है, ठीक है, जिसमें आपका इंटरेस्ट है वो सबसे बेस्ट है। हाँ, लेकिन आपको दोनों चीज़ों के बारे में, दोनों फील्ड्स के बारे में बताना मेरी पूरी पूरी ड्यूटी है, ताकि आप अपने चॉइसेस को और अपने जो आप चूज़ करने वाले हैं उसको चॉइसेस को अच्छे से जान सको और आप अपनी चॉइस जो है वो बहुत बेटर तरीके से ले सको, बना सको, ठीक है। तो आज मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट IIT की इन्फॉर्मेशन भी दूंगी और मैं आपके साथ NDA के बारे में भी बात करने वाली हूँ। चलिए तो इस वीडियो को शुरू करते हैं और इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे NDA वर्सेस IIT के अलग अलग एस्पेक्ट्स के बारे में, यानी कि हम बात करेंगे एंट्रेंस एग्जाम के कंपैरिजन करेंगे सबसे पहले, फिर उसके बाद हम ट्रेनिंग क्या में क्या फ़र्क होता है, सीखने को क्या मिलता है, इन दोनों को कंपेयर करेंगे IIT एंड NDA के बीच में। फिर हम बात करेंगे करियर प्रॉस्पेक्ट्स की, उसको हम कंपेयर करेंगे, मॉनेटरी बेनिफिट्स के बारे में, जॉब सिक्योरिटी, फिर सेल्फ डेवलपमेंट किस प्रकार से ज़्यादा होता है NDA में या IIT में, चैलेंजेस किस में ज़्यादा हैं, और रिटायरमेंट कंपैरिजन, यानी कि स्टार्टिंग से लेकर के आपको IIT और NDA में आपको चुनना चुना जाए, आप उसमें एंटर कर सके, वहां से लेकर के आपके एग्जिट यानी कि आपके रिटायरमेंट तक में पूरा जो सफ़र रहेगा वो कैसे IIT का अलग और NDA का अलग होगा, ताकि आप एक बेहतर चॉइस ले सकें, आप एक बेहतर चुनाव कर सकें। इसमें मैं आपको मदद करूंगी। सो इन सब चीज़ों के बारे में हम आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं। सो शुरू करते हैं हम एंट्रेंस एग्जाम के बारे में। सो NDA जो है वो national defence academy and IIT जो है वो एक इंफॉर्मेशन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, ठीक है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी उसका फुल फॉर्म है, इंफॉर्मेशन नहीं, सॉरी। सो इस इंफॉर्मेशन को आपको सबसे पहले जो है वो पता होना चाहिए, ये इंफॉर्मेशन आपको पूरी होनी चाहिए कि इनका फुल फॉर्म क्या है। सो बेसिकली देखा जाए तो IIT में एंटर करने के लिए, यानी कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी को एंटर कर, में एंटर करने के लिए आपको एग्जाम देना पड़ता है, रिटन एग्जाम्स होते हैं आपके, ठीक है, जिसकी बच्चे ना तैयारी बहुत पहले से ही शुरू कर देते हैं। सिमिलरली NDA भी अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो तो आपको सबसे पहले एक रिटन एग्जाम देना पड़ता है।
अब उसकी तैयारी भी बच्चे बहुत पहले से शुरू कर देते हैं। दोनों ही एग्जाम्स जो हैं आप जब ट्वेल्थ में अपेयरिंग होते हो तब आप देते हो। अब IIT के लिए आपको सबसे पहले एक जो सबसे पहला पड़ाव जो आपको पार करना होता है हो, होता है वो होता है J double E J E E mains, और अगर आप वो क्लियर कर लेते हैं तो फिर आपके सामने आता है जे ई ई एडवांस का पेपर, आप उसे क्लियर कर लेते हैं। उसके बेसिस पे जब आपकी रैंक निकल करके आती है और आपकी टॉप रैंक के हिसाब से आपको कॉलेजेस अलॉट होते हैं, जिस कॉलेज में जाकर के फिर आप बाकी की अपनी पढ़ाई पूरी करते हो, बीटेक की आपको डिग्री मिलती है, ठीक है। सो पूरा का पूरा जो यहाँ पे फोकस होता है और जो एग्जाम एंट्रेंस एग्जाम है वो पूरा का पूरा आपको देखो आपका मतलब आप मेंटली बहुत स्ट्रांग हैं और आप अकेडमिकली कितने स्ट्रांग हैं वो टेस्ट करने के लिए रहता है। सो उसके बेसिस पे आपको आपका कॉलेज मिल जाता है, वहाँ जाकर के आपको फिर बीटेक की डिग्री मिलेगी। NDA में ये होता है कि आप सबसे पहले, जाहिर सी बात है आपको भी अकेडमिकली मेंटली आप कितने स्ट्रांग हैं वो तो जज किया ही जाएगा। सो, आपके सामने सबसे पहले एक एंट्रेंस एग्जाम आता है जिसको NDA एनए बोलते हैं हम लोग, ठीक है। सो, आप वो एग्जाम देते हैं जिस एग्जाम के लिए बच्चे काफ़ी टाइम से प्रिपेयर कर रहे होते हैं, ठीक है। टाइम बाउंड पेपर होता है, काफ़ी टफ टफ होता है वो एग्जाम अपने आप में। सो, सबसे पहले बच्चे उस एग्जाम के लिए तैयारी करते हैं और वो एग्जाम क्लियर करने के बाद जैसे कि आपका जेई मेंस होता है, फिर जेई एडवांस होता है, फिर उसके बाद आप क्या कहते हैं आपको आपका मनचाहा कॉलेज मिलता है according to your rank. So वैसे ही NDA में होता है कि आप सबसे पहले रिटन एग्जाम देते हैं, फिर उसके बाद आपका एक SSB इंटरव्यू होता है, वो जो पाँच छः दिनों का एक पूरा का पूरा ड्रिल रहता है जिसमें आपको फिजिकली आपको टेस्ट किया जाता है, आपकी मेंटल एबिलिटीज़ को टेस्ट किया जाता है। सो पूरा पर्सनल इंटरव्यू होता है। सो आपको पूरे तरीके से परखा जाता है, आपकी पर्सनैलिटी को बहुत अच्छे से परखा जाता है और इस बेसिस पे आपको फिर शॉर्टलिस्ट होते हो आप और मेरिट बेसिस पे फिर आपका एडमिशन होता है जहाँ पे आप NDA ज्वाइन करते हो, फिर वहाँ पे आपकी ट्रेनिंग शुरू होती है। सो वहाँ पर जाकर के आपको बीटेक या बीएससी की डिग्री मिलती है। सो बेसिकली ये सब कुछ होता है, ठीक है। NDA और NA sorry NDA NA and IIT में अगर आप एंटर करना चाहते हैं तो सो, देखो written examinations are the slow way sole way to get into an IIT. जैसे कि मैंने बताया कि IIT में जाने के लिए हाँ रिटन एग्जामिनेशन अकेला एकमात्र रास्ता है जिससे आप जाएंगे। सो, हाँ जी, आपका आईक्यू, आपका आप आप मेंटली बहुत स्ट्रांग, अकेडमिकली अगर आप बहुत स्ट्रांग हैं, आप बहुत बेटर uh, हैं, ठीक है, तो आप जाहिर सी बात है कि आप सबसे बेहतर उसमें प्रूव होंगे और आपको IIT का आपका मन चाहे कॉलेज जो है वो मिल जाएगा। अगर हम बात करें ट्रेनिंग की और लर्निंग की तो देखिए जाहिर सी बात है कि जब आप उसमें एंटर कर जाते हैं तो IIT में आपको सिखाया जाता है, आपको अकेडमिक के तो अकेडमिक्स में आपको बहुत स्ट्रॉन्ग किया जाता है, आपके ऊपर पढ़ाई का बहुत सारा प्रेशर होता है, ठीक है। आ, मैं IIT की अगर बात करूँ सो हाँ, सो आप इसमें पूरा देख सकते हैं, मेरे साइड में पूरे पॉइंट्स लिखे आ रहे हैं। सो आपके पास हाँ पढ़ाई का बहुत प्रेशर होता है, क्लासेस होती हैं, असाइनमेंट्स होते हैं, नोट्स होते हैं, एग्जाम्स होते हैं। सो आपको जो सब कुछ जो क्लियर करने होते हैं, फिर आपको अपने कलीग से आप कम्पीट कर रहे होते हो, है ना, बेहतर निकल के आने के लिए।
सो, हाँ, अगर देखा जाए तो आपके पास प्रोजेक्ट्स का, आपके पास आपके पास पूरा एकेडमिक प्रेशर, जो मैं बोलूँ प्योर एकेडमिक प्रेशर होता है, ठीक है, IIT में जाने के बाद। NDA में जाने के बाद आपके पास एकेडमिक प्रेशर के साथ साथ, हाँ जी, वो ध्यान रखते हैं कि आपकी जो फिजिकल ट्रेनिंग है, आप फिजिकली बहुत फिट रहें, आप मेंटली उतने ही फिट रहें। सो ओवरऑल आपके इस पूरे ओवरऑल आपके सारे पर्सनैलिटी के एस्पेक्ट्स पे ध्यान दिया जाता है, हर तरीके से आपको ग्रूम किया जाता है, आपको ट्रेन किया जाता है, ठीक है। सो एक particular proper time table follow होता है जिसके हिसाब से आप उठेंगे, खाएंगे, पिएंगे, बैठेंगे, आपको आपकी पूरी लाइफ, हम कहते हैं ना कि it's it's a life in its own, on its own. So आपको उस तरीके से तैयार किया जाता है उसमें। अगर हम NDA के बारे में बात करें, सो उसमें आप डिसिप्लिन सीखोगे, माइंडफुलनेस सीखोगे, ठीक है। टाइम टेबल जैसे कि मैंने बताया बहुत टाइट होता है। सो आपकी स्टडीज़ भी होती हैं, स्टडीज़ के साथ आपको फिजिकल एक्टिविटीज़ होती हैं, तो हर एक तरीके से आपको वहाँ पर प्रिपेयर किया जाता है। सो बेसिकली ये ट्रेनिंग और लर्निंग में यहाँ पे थोड़ा सा फ़र्क आ जाता है, जहाँ पे ऑब्वियस सी बात है, एक बच्चा अगर किसी कॉलेज में है, अपने मन चाहे आप अपने ड्रीम कॉलेज में हो, तो वहाँ पर हाँ आप अपने अकेडमिक्स को प्रेशर को हैंडल करने के लिए या फिर आप अपने अकेडमिक्स में बहुत अच्छा एक्सेल करने के लिए, है ना। सो, कई बार हमारी फिजिकल फिटनेस जो है हम लोग खुद भी ध्यान नहीं देते हैं क्योंकि हमारे पास पूरा पूरा जो है अकेडमिक प्रेशर होता है। लेकिन जाहिर सी बात है NDA में आपको हर तरीके से देख करके चलना पड़ेगा, क्योंकि आपका एम जो है, आपका एम है इंडियन डिफेंस सर्विसेज को ज्वाइन करने का NDA के थ्रू। एंड आप क्या है, और IIT में आप जब जाते हो तो आप इस एम के साथ जाते हो कि आप एक एमएनसी के लिए काम कर सको, आप एक बहुत एक बहुत ही बड़ी कंपनी के लिए काम कर सकें, ठीक है। सो, आपका एम वो होता है, ठीक है। सो, उस बेसिस पे कि आप एक बहुत बड़े इंजीनियर बन सको। सो, ये दोनों थोड़े से एम भी अलग हैं दोनों के, सो, उस हिसाब से इनकी ट्रेनिंग और लर्निंग में भी डिफरेंस आ जाता है। ओके, सो अगर हम बोले करियर प्रॉस्पेक्ट्स की, तो जैसे कि मैंने बताया कि NDA IIT में जब आप जाते हो तो आपकी चार साल की डिग्री होती है बीटेक की जो आप कंप्लीट करते हैं, ठीक है। और इस मोटिव से आप ज्वाइन करते हो कि आप एक बहुत बढ़िया इंजीनियर बन सको, ठीक है, और आप अपनी मनचाही कंपनी में काम कर सको। सो बेसिकली है ना, सक्सेसफुल, एक बहुत अच्छे सक्सेसफुल बिजनेसमैन बन सको या फिर बहुत अच्छे सक्सेसफुल आप, है ना, आप एक कंपनी रन कर सकें। सो बेसिकली और NDA में क्या होता है कि NDA में ये रहता है कि आपको आपका यहाँ पर भी जो समय जाता है वो बेसिकली तीन से चार साल का ही समय जाता है। NDA में जब आप एंटर करते हो तो वहाँ पे आपकी जो ग्रूमिंग होती है, जो ट्रेनिंग होती है, वो तो तीन साल की होती है। वहाँ से निकलने के बाद फिर आप अपने जिस भी ब्रांच में, ब्रांच को आप चूज़ करते हैं, अगर आप क्या कहते हैं आर्मी में जाना चाहते हैं या फिर आप एयरफोर्स में जाना चाहते हैं या फिर आप नेवल अकेडमी में जाना चाहते हैं, तो वहाँ से फिर आप अपने दिए हुए उस ब्रांच में चले जाते हो, ठीक है। या तो आप एएफए जाओगे, या तो आप आईएमए जाओगे, या तो आप आईएनए जाओगे। सो उस बेसिस पे आप चले जाते हो, जहाँ पे आगे जाकर के आपकी और एक साल की ट्रेनिंग होती है, ठीक है। सो, वो सारी चीज़ें होती हैं यहाँ पे। तो देखिए लिखा भी हुआ है, after four years of training you will be given the lieutenant rank in Indian army. अगर आप इंडियन आर्मी से निकल करके जाते हैं तो आपको लेफ्टिनेंट रैंक मिलेगी। अगर आप इंडियन एयरफोर्स से निकलते हैं तो आप फ्लाइंग ऑफिसर रैंक से, और अगर आप नेवल अकेडमी से निकलते हैं तो फिर एग्जीक्यूटिव इंजीनियरिंग या इलेक्ट्रिकल ब्रांचेस से, है ना, आप जो है चुने जाएंगे। और IIT में आप चार साल के जब आपका जो लास्ट सेमेस्टर होता है उसे क्लियर करने के बाद आपको क्या मिलता है, आपकी प्लेसमेंट्स होती हैं। सो आपको उस बेसिस पर मल्टीनेशनल कंपनीज जो हैं आपको चुनती हैं, आप उसमें आपको ऑफर किया जाता है, बहुत अच्छे पैकेजेस बच्चों को मिलते हैं। सो उस बेसिस पे फिर उनकी मनचाही कंपनी में काम करने का उनको मौका मिलता है, वहां से उनके वो गेट्स खुल जाते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर भी अगर आप देखो तो देखो जो मोटिव है वो अलग है। यहाँ पे IIT ज्वाइन करने का जो मोटिव है वो ये हो जाता है कि ठीक है, मेरा जो ड्रीम है एक बहुत मल्टीनेशनल कंपनी में काम करने का ड्रीम है, ठीक है। और यहाँ पर आपका जो एक ड्रीम हो जाता है NDA में वो सर्व करने का होता है कि ठीक है, मैं ना इस पर्टिकुलर ब्रांच को इस तरीके से सर्व करना चाहता हूँ, मैं इसको ज्वाइन करना चाहता हूँ। सो थोड़े थोड़े मोटिव्स भी यहाँ पर अलग हैं। सो इसलिए मैंने कहा था शुरुआत में भी कि डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप जिसको चुनते हैं, आपका दिल जहाँ कहता है वो सबसे बेस्ट है, ठीक है, जाहिर सी बात है। लेकिन बात ये भी आ जाती है कि फिर मॉनेटरी बेनिफिट्स की, जाहिर सी बात है अब हम लोग अगर कहीं पे हम मेहनत करने जा रहे हैं और इतनी मेहनत लगा रहे हैं तो हमें रिटर्न में क्या मेरी लाइफ जो है, मैं करियर पाथ चुन रहा हूँ, पूरा पूरा करियर होगा वो मेरा आगे का आने वाला। सो उसमें क्या मेरा मेरे पास फाइनेंशियल सिक्योरिटी रहेगी, क्या मॉनेटरी बेनिफिट्स मुझे कहाँ पे ज़्यादा मिलेंगे, IIT करने के बाद ज़्यादा मिलेंगे या मेरे को NDA में जाने के बाद ज़्यादा मिलेंगे। सो अगर हम उस बेसिस पे बात करें तो देखो कि बेनिफिट्स ना अपने आप हर दोनों जगह में है। आप IIT में जाते हैं, आप बहुत अच्छी किसी कंपनी में जाओगे, आप किसी कंपनी में एम्प्लॉय बनते हो, है ना, सो उस वहाँ पर जाकर के भी आपका रेम्यूनरेशन जो होगा वो बहुत अच्छा होगा। उसके अलावा आपको अलाउंसेज मिलेंगे, आपको गाड़ी बंगला, मतलब ठीक है, अब कंपनी की अलग अलग चीज़ें होती हैं वो अपने हिसाब से आपको प्रोवाइड करवाएंगे, हेल्थ वगैरह का ध्यान रखा जाएगा। बट सिमिलरली जो है NDA में भी यही होता है। अगर आप आर्मी ऑफिसर बनते हैं तो आपका आपके आपको बहुत सारी, आपके पास इंडिया के बेस्ट डॉक्टर्स जो हैं, है ना, बेस्ट मेडिकल सर्विसेज आपको प्रोवाइड करवाई जाती हैं, सारे अलाउंसेस आपको भी मिलते हैं, आपकी फैमिलीज को भी मिलते हैं। सो बेसिकली सो अगर उसी को देखें तो NDA में देखिए ऑफिसर्स जो हैं, जो in the military are furnished, ठीक है, विद रेसिडेंशियल फैसिलिटीज, आपको घर मिलता है रहने के लिए, ठीक है, that are clean and safe for them and their families, के आपके परिवार वालों के लिए भी वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहे। बाकी एमिनिटीज़ मिलती हैं जैसे कि हॉस्पिटल्स जो हैं वो आपको मिलेंगे, है ना, फ्री मेडिकल ट्रीटमेंट्स होंगे, कैंटीन होती है जहाँ पे आप uh, मतलब ज़िंदगी आप आप अगर आप आप अगर कोई होगा किसी के पेरेंट्स होंगे तो आपको पता होगा कैंटीन जो है वहाँ पे जो सामान है, है ना, सारा का सारा वो बहुत लो प्राइसेस पर मिलता है, कंज्यूमेबल्स, ट्रांसपोर्टेशन, ये सारी सुविधाएं आपको मिलती हैं अगर आप NDA ज्वाइन कर लेते हैं। IIT के ज्वाइन करने से जाहिर सी बात है आप एक गवर्नमेंट सेक्टर में नहीं जा रहे हो, आप किस में जा रहे हो, एक प्राइवेट कंपनी को, एक प्राइवेट सेक्टर में एक कंपनी को आप सर्व करोगे वहां पर, ठीक है। और NDA में आप क्या करते हो, आप गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट सेक्टर में आप काम कर रहे होते हो, आप सर्व करते हो। सो बेसिकली अगर देखा जाए तो जॉब सिक्योरिटी भी जो है NDA में होती है, ठीक है। और IIT में आप प्राइवेट सेक्टर में काम कर रहे हो तो वहाँ पे जॉब सिक्योरिटी तो आपके पास नहीं है, अगर आपकी स्किल्स हैं उतनी अच्छी और आप समय के साथ, अब देखिए ना जैसे कि आजकल के ज़माने में टेक्नोलॉजी जो है वो बढ़ती जा रही है, तो अगर आप टेक के साथ, आप टेक्नोलॉजी के साथ कदम से कदम बढ़ा करके अपनी स्किल्स इंप्रूव करते जा रहे हो, अपने आप को बेहतर बनाते चलते जा रहे हो, तो आप टिके रहोगे उसमें। और अगर आप लैग बिहाइंड कर जाते हो तो फिर जाहिर सी बात है कि आपकी फिर जॉब सिक्योरिटी नहीं है वहाँ। लेकिन NDA में हाँ जी आपके पास जॉब सिक्योरिटी भी होती है। सो प्राइवेट सेक्टर्स जो हैं, ठीक है ना, उसमें भी आपको बहुत से एडिशनल पर्क्स मिलते हैं, ओके, जैसे कि आपको हॉलीडे बोनस मिलेगा या आपको अगर देखा जाए तो बहुत से अलग अलाउंसेस भी मिलते हैं, रेसिडेंशियल आपको जो है, है ना, वो भी फैसिलिटीज़ भी ऑफर होती है कहीं सी जगहों पर। सो ये मॉनिटरी बेनिफिट्स रहते हैं। ओके, अगर हम जॉब सिक्योरिटी की बात करें, जैसे मैंने बताया कि NDA जो है वो एक गवर्नमेंट जॉब है, तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर आपके पास जॉब सिक्योरिटी होती है, चाहे रिसेशन आए चाहे कुछ भी आए, आपकी जॉब जो है वो सिक्योर है, आप देश की सेवा कर रहे हैं, सो है ना, इस जो है रिटर्न में आपको कभी भी ऐसा जॉब के लिए इनसिक्योर नहीं होना पड़ेगा। <coughs> लेकिन हाँ जी, आप जाहिर सी बात है कि एक टाइम पे आप जाकर के रिटायर हो जाते हैं, लेकिन हाँ उससे पहले आपकी जॉब जो है वो टोटली सिक्योर है। लेकिन हाँ IIT जो है, IIT एक जाहिर सी बात है कि ये प्राइवेट सेक्टर है, ठीक है। सो IIT से करने के बाद जब आप किसी प्राइवेट सेक्टर में नौकरी करने जाओगे तो रिसेशन आया या है ना कोई भी मार पड़ी, तो जाहिर सी बात है कि इट इज़ लायबल कि आपकी नौकरी जा सकती है। तो यहाँ पर कोई भी जॉब सिक्योरिटी का प्रॉमिस नहीं होता है, ठीक है। अगर हम सेल्फ डेवलपमेंट की बात करें तो जाहिर सी बात है NDA में देखिए, NDA assist candidates in their complete growth. आपका, मैंने बोला ना, एज अ होल आपका ध्यान रखा जाता है, आपके मेंटली, फिजिकली, ठीक है, mental fitness, physical fitness, as a as a person आपकी पर्सनैलिटी हर एक तरीके से आपको तराशा जाता है, ठीक है, हर एक तरीके से आपको तराशा जाता है कि आप शाइन कर सकें। ओके, सो अगर और हम वहीं पर देखें, officers are also instructed to improve abilities such as faster thinking, decision making. अपने आप में आपको मैनेजमेंट की स्किल्स भी मिलती हैं वहां पर, सिर्फ और सिर्फ, है ना, सिर्फ और सिर्फ हम ये नहीं कहेंगे कि आप फिजिकली फिट हो जाते हो, आपको बहुत से, आपको जिंदगी का अपने आप में एक आ, क्या कहते हैं, आप आप कह सकते हो कि आपको जीवन जीने का आपका नजरिया वहां से बहुत चेंज हो जाता है, आपको फास्टर थिंकिंग, डिसीजन मेकिंग जो कैपेबिलिटीज हैं वो आपकी बेटर हो जाती हैं, ठीक है। सो काफ़ी कुछ आपको सीखने को मिलता है, आप सेल्फ सफिशिएंट इंसान बनते हो उससे। ओके, सो ये सारी चीज़ें होती हैं अगर सेल्फ डेवलपमेंट की अगर हम बात करें। और IIT में जाहिर सी बात है, IIT में आप जो है आप, क्योंकि आप इतना पढ़ करके इतने लोगों से कम्पीट करके एक बहुत बेटर जगह पे गए हो, तो वहाँ पर भी अकेडमिक प्रेशर, सो आप बहुत उभर करके बाहर आते हो, जाहिर सी बात है, है ना, आप आप बहुत शार्प हो जाते हो, आपकी भी क्रिटिकल थिंकिंग एंड ये सब चीज़ें ग्रो कर जाती हैं। लेकिन हाँ, हम देखें तो एज अ होल अगर हम देखें पर्सनैलिटी वाइज या फिजिकल फिटनेस वाइज, तो यहाँ पर जो फोकस है वो ज़्यादा होता है आपका, आ, हम देखें तो मेंटली या अकेडमिकली कि आप बहुत स्मार्ट हैं, सब कुछ है, बट ज़रूरी नहीं है कि आप फिजिकली भी उतने फिट हैं। जहाँ की हालांकि NDA में देखें तो आपकी फिजिकल फिटनेस भी उतनी ही मायने रखती है जितनी आपकी मेंटल फिटनेस मायने रखती है। सो दोनों चीज़ों का पूरे तरीके से एज अ होल, मैंने बोला ना, एक पूरे इंसान को वहाँ पे बदल दिया जाता है, उसका पूरा ध्यान रखा जाता है। लेकिन हाँ, अगर हम इधर देखें तो यहाँ पर जो मैटर करता है वो आपकी मेंटल हेल्थ ज़्यादा मैटर करती है कि आप जो है बहुत आ, मतलब क्रिटिकल थिंकिंग बहुत अच्छी है, डिसीजन मेकिंग स्किल्स है, सब कुछ है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि आपकी फिजिकल फिटनेस भी उतनी ही स्ट्रांग हो, ठीक है।
या सो uh, ये चीज़ें हैं। चैलेंजेस जो हैं अगर हम देखें, चैलेंजेस के अगर हम कंपैरिजन करें तो four years of NDA training are a challenge, अपने आप में बहुत बड़ा चैलेंज है, ठीक है। जो वो चार साल की जो ट्रेनिंग होती है, बहुत से लोग तो वहीं पर मात खा जाते हैं और अपने आप में उसमें घुसना, NDA को ज्वाइन करना, NDA का पार्ट होना, वो अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज है। वो एग्जाम अपने आप में बहुत टफ है। और इसके अंदर जाहिर सी बात है कि key concerns of an officer's life, वो जो ऑफिसर की लाइफ होती है ट्रेनिंग के बाद, वो अपने आप में है ना, सिचुएशंस के हिसाब से, एनवायरनमेंट के हिसाब से, जगह के हिसाब से अडेप्ट करना, तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये अपने आप में क्या कहते हैं एक चैलेंज होता है। लेकिन अगर हम IIT के बारे में देखें, ठीक है, या लेकिन the joy of living with family is rarely experienced, ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है जो अगर जिसके बारे में आपने हमेशा से सुना होगा कि जब फैमिली में अगर हम बोलते हैं ना कि कोई एक इंसान जो है वो uh, आप कह सकते हो कि डिफेंस सर्विसेज में है, सो आपको देखने को मिलेगा कि हाँ वो जो परिवार का सुख होता है वो बहुत थोड़ा सा मतलब लोग तरस जाते हैं उसके लिए, क्योंकि एक एक चैलेंज अपने आप में फेस करना पड़ता है कि आप जब देश की सेवा करने के लिए निकल गए हो तो परिवार को थोड़ा सा आपको बैक में रखना पड़ता है और आपको पहले जो है अपने अपने जॉब, अपने अपने जॉब कह सकते हो या आप अपने सर्विस जो आप कर रहे हो उसके बारे में सोचना पड़ता है। सो ये तो एक बहुत बड़ा चैलेंज आता ही आता है, ठीक है। अगर हम IIT के बारे में देखें तो IIT में देखो चार साल के ग्रेजुएशन के बाद जो है, है ना, वो अपने आप में वो भी बहुत ही ज़्यादा कठिन होते हैं, बहुत परिश्रम से भरे होते हैं, ठीक है। सो इसके हिसाब से, लेकिन हाँ चीज़ें आपको भी, आपको भी आप अडेप्ट करना सीखते हो, आप एनवायरनमेंट के हिसाब से, है ना, अलग अलग सिचुएशंस में। सो, सीखने को यहाँ पर भी आपको बहुत कुछ मिलता है जब आपके पास अलग अलग तरीके के टास्क आते हैं, जब आप इंटरव्यू देते हो अलग अलग कंपनीज के, सो उसमें भी आप बहुत कुछ सीखते हो, दुनियादारी के बारे में आपको बहुत कुछ पता चलता है। सो चैलेंजेस देखो अपने अपने फील्ड में अपने अपने हिसाब से दोनों ही जगह पर हैं, ऐसा नहीं है कि कोई एक चीज़ बहुत आसान है वहाँ तो आराम से चीज़ें हो जाएंगी, ठीक है। सो ये देखा जाए कि आपका एंट्रेंस एग्जाम से लेकर के आपकी ट्रेनिंग वहाँ पर कैसी होगी, आपकी लाइफ वहाँ पे कैसी होगी, किसमें ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ हैं, बेटर ज़िंदगी किसमें है, डेवलपमेंट, सेल्फ डेवलपमेंट किसमें हो रहा है। उसके बाद अगर हम देखें रिटायरमेंट कंपैरिजन, तो आफ्टर रिटायरमेंट जो ऑफिसर्स होते हैं आर्म्ड फोर्सेस के, उनको पेंशन मिलती है पचास परसेंट ऑफ their last पे। आपको जितना भी मिल रहा था, आपकी जो लास्ट पे जितनी थी उसका पचास परसेंट आपको पेंशन मिलेगा, जो आपको है ना क्या कहते हैं आपके death accumulation, retirement gratuity, free medical treatments आपको मिलते हैं those who are dependent on them, and same canteen facilities आपको ये सारी इंश्योरेंस कवरेज मिलता है, रीसेटलमेंट अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं, एमबीए प्रोग्राम, बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आपको आ, मिलती हैं इसमें, ठीक है। ये सब कुछ आपको पेंशन मिलेगी, आपको ग्रेट्यूटी मिलेगी, आपको फ्री मेडिकल ट्रीटमेंट रहेगा। सो ये सारी चीज़ें आपको ऑफर होती हैं आपके रिटायरमेंट के बाद। हाँ, अगर हम IIT का देखें तो even though the majority of corporations do not have a pension plan, अब आप अब इतने जो मेजोरिटी ये जो प्राइवेट सेक्टर में जो कंपनीज हैं उनका पेंशन प्लान नहीं होता है, है ना, बट कुछ कुछ में होता है। So a skilled engineer earns enough money कि वो अपनी मतलब अपने जब जिस दौरान वो काम कर रहे होते हैं उस दौरान ही वो इतना खा, अच्छा खासा पैसा कमा लेते हैं कि वो जो है उनके लिए सफिशिएंट होता है कि आफ्टर रिटायरमेंट वो अच्छा खासा जी सकते हैं, ठीक है। सो हाँ, बट आफ्टर रिटायरमेंट की ऐसा कुछ जो सर्विसेज हैं वो IIT के बाद, IIT करने से आपको नहीं मिलती हैं, ठीक है। सो बेसिकली ये है पूरा का पूरा कंपैरिजन NDA और IIT के बीच में कि आप के लिए क्या बेहतर है। सी, आपके लिए जो बेहतर है वो आपसे अच्छा कोई नहीं जान सकता है। हाँ, आपको कोई चॉइस बना, आपको कोई चॉइस लेना है, आपको चूज करना है कि भाई मैं क्या करूं, मैं ये करूं या ये करूं, तो आपके लिए ज़रूरी है कि आप दोनों को बहुत अच्छे से जानते हो, तभी जाकर के आप उनकी तुलना कर पाओगे कि यार मेरे लिए क्या बेहतर है। जब आपको कुछ पता ही नहीं है कि इसमें क्या होता है या इसमें क्या होता है, तो आप जो है सही तरीके से सही डिसीजन नहीं ले पाएंगे। सो आप समझ सकें कि आपका दिल क्या कहता है और आपका रुझान किस तरफ है, उसके लिए आपको, आपके लिए ज़रूरी है कि आपको दोनों जगहों की नॉलेज हो, आप उस हिसाब से एक बेटर जजमेंट ले सकें, बेटर जजमेंट पास कर सकें। सो, अगर आप NDA की तैयारी कर रहे हैं तो फिर आपके सामने जो ये पूरा टाइम टेबल और आपके सामने जो टीचर खड़े हैं, ठीक है, सो हमारी पूरी टीम है जो आपको NDA की तैयारी करवाएगी, ठीक है। ये हमारा टाइम टेबल है। सो इस इन इन गिवन टाइम स्लॉट्स पे आपको क्लासेस अटेंड करनी है। हम आपके NDA के रिटन एग्जाम की तैयारी करवा रहे हैं और उसके बाद SSB की तैयारी भी करवाई जाएगी। सो यूट्यूब पे फ्री क्लासेस होती हैं, गिवन टाइम पे आप अटेंड कीजिए इन क्लासेस को। साथ ही साथ जो हमारा ऐप है आप उसको डाउनलोड कर सकते हो, चाहे फिर आपका IIT का एम है या फिर आपका एम है NDA, आप ये ऐप जो है डाउनलोड करिए, आपको सभी आपके एग्जाम जो भी आपका गोल है उससे रिलेटेड सारा स्टडी मटेरियल बिल्कुल फ्री हमारे ऐप के ऊपर है। बुक्स भी अवेलेबल हैं हर तरीके की, साथ ही साथ टेस्ट हैं, प्रैक्टिस सीरीज हैं, सो आप इनको भी एक बार चेकआउट करें। और साथ ही साथ हम अपने बच्चों को जब पढ़ाते हैं तो उसके बाद हम उनको अपने टीच जितने भी टीचर्स हैं वो हम अपनी जो नोट्स हैं, जो पीडीएफ्स हैं वो भी अवेलेबल करवाते हैं, ताकि क्लास के बाद आप और बेहतर तरीके से नोट्स बना सको और पढ़ सको। तो आप हमारे इस Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना, embibe अचीव डिफेंस exams, आपको यहाँ पे सभी क्लासेस की पीडीएफ भी मिल जाती है। ओके, तो आई होप कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रही होगी और आपका जो कन्फ्यूजन है वो इससे क्लियर होगा। सो, इसी के साथ मैं आपसे मिलूंगी अगले session में, जहां पर एक ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो हम आपके लिए लेकर के आएंगे। तो तब तक के लिए bye bye, take care and thank you so much.